कोमल अग्रवाल। तो आज हम बात करेंगे CELL DIVISION के बारे में। अगर हम जब भी CELL DIVISION के बारे में जैसे बात करने जा रहे हैं, CELL DIVISION के आज हम पूरा टॉपिक नहीं पढ़ने वाले हैं CELL DIVISION, बट हम उसका बेसिक्स थोड़ा बहुत देखेंगे और उसके बाद डायरेक्ट क्वेश्चन लगाने वाले हैं। अब तुम्हें बेसिक्स पता होना चाहिए, क्योंकि नहीं पता तो क्वेश्चंस नहीं सॉल्व होने वाले हैं किसी भी हालात में। तो मैं कुछ बेसिक्स बता देती हूँ, जैसे कि प्लॉइडी से आप क्या समझते हैं। अगर मैं प्लॉइडी पूछूं कि व्हाट इज़ प्लॉइडी, तो प्लॉइडी क्या होता है? प्लॉइडी होता है सेट्स ऑफ क्रोमोसोम, कि आपके पास कितने sets of chromosome actually present हैं, ठीक है। तो सेट्स ऑफ क्रोमोसोम को बोलते हैं प्लॉइडी। तो अगर देखिए जैसे ये मेरा सेल है, न्यूक्लियस की बात कर रहे हैं हम सेल के अंदर भी, तो इसके अंदर जैसे मैंने ये बनाया, मैं कोई डिफरेंट कलर ले लेती हूँ एक और, और एक सेल के अंदर मैंने ये बनाया, ठीक है, हाँ, तो ये बनाया। तो अब बताइए कि इसकी प्लॉइडी क्या रही होगी। तो अगर जब भी हम देख रहे हैं तो अगर ये एक क्रोमोसोम, ये दूसरा क्रोमोसोम, ये एक क्रोमोसोम, ये दूसरा क्रोमोसोम, तो इसकी प्लॉइडी टू एन है, क्योंकि इसके पास टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम है और इसके पास एक ही सेट्स ऑफ क्रोमोसोम है, दैट्स वाई इसकी प्लॉइडी एन रही होगी। एन वाले को बोलेंगे हम हैप्लॉइड और टू एन वाले को बोलेंगे डिप्लॉइड। ऐसे ही अगर हमारे पास थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम होते तो हम उसको क्या बोलते हैं? अगर हमारे पास थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम होते तो हम उसको बोलते triploid, triploid, triploid in nature, triploid है ना, पेंटाप्लॉइड, सब कुछ होता है ना। तो इसके बाद हमें मतलब प्लॉइडी क्लियर होना चाहिए, जैसे कि मैं बता रही हूँ। तो प्लॉइडी मीन्स होता है सेट्स ऑफ क्रोमोसोम। अच्छा, ये जो सेट्स जो मैं दिखा रही हूँ तुम्हें, ये क्या है? ये दोनों होमोलॉगस क्रोमोसोम है। होमोलॉगस क्रोमोसोम से तुम क्या समझते हो? अब मैं बता देती हूँ कि होमोलॉगस क्रोमोसोम एक्चुअली में होता क्या है। जैसे होमोलॉगस क्रोमोसोम की बात कर रहे हैं हम, तो जब भी हमें एक क्रोमोसोम डिफाइन करना होता है तो वो हम सेंट्रोमियर से डिफाइन करते हैं कि जितने सेंट्रोमियर उतने क्रोमोसोम, ठीक है। ये जैसे मेरा एक सेंट्रोमियर है, तो मैंने बोल दिया कि अगर इसके पास एक सेंट्रोमियर है तो ये क्या हो गया, ये मेरा एक क्रोमोसोम हो गया। अगर मैंने ये वाला क्रोमो ऐसे ले लिया, just suppose I can't draw properly but थोड़ा समझ लो, अगर इसके पास भी देखो एक ही सेंट्रोमियर है तो एक सेंट्रोमियर है, दैट्स मीन, दैट मीन्स कितने क्रोमोसोम, एक ही क्रोमोसोम है। अब इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, आपको इस और इसमें क्या डिफरेंस दिख रहा है? डिफरेंस जब देखने की कोशिश करोगे तो ये जो था ये, ये पूरी एक क्रोमेटिड बोली जाती है, तो इसको जो है हम क्रोमेटिड बोलते हैं। तो क्रोमेटिड क्या हुआ, क्रोमेटिड रेप्लिकेट होके एक और अपने जैसी क्रोमेटिड बना दी है, जिसको हम बोलेंगे ये दोनों क्या हो गई, अब ये दोनों हो गई सिस्टर क्रोमेटिड। सिस्टर क्रोमेटिड्स के पास सेम टाइप ऑफ डीएनए होता है, पूरा जेनेटिक मटेरियल सेम। अगर इधर ए जीन है तो इधर भी ए ही जीन होगी, अगर इधर स्मॉल ए है तो इधर भी स्मॉल ए का ही एलिल होगा, है ना। तो जो भी जीन है सेम जीन होंगे, सेम ट्रेट होंगे, सेम कैरेक्टर डिफाइन करेंगे। सिस्टर क्रोमेटिड्स के पास सेम मटेरियल डीएनए का होता है। बट अगर हम बात कर रहे हैं, जैसे कि अभी मैंने बताया तुम्हें कि अगर हमने बात की होमोलॉगस क्रोमोसोम, होमोलॉगस क्रोमोसोम जो हमें सेट्स पाए जा रहे थे जिन्हें हम काउंट कर रहे थे, ये मेरे होमोलॉगस क्रोमोसोम है। तो इसमें क्या डिफरेंस होता है? इसमें डिफरेंस ये होता है जैसे कि gene define for a character, किसी जीन को, जीन जो डिफाइन होती है उसको वो कैरेक्टर को डिफाइन करती है हमारा, है ना। तो कैरेक्टर क्या होता है, जैसे कैरेक्टर मैंने ले लिया आई कलर, तो आई कलर कुछ भी हो सकता है, आई कलर ब्लैक आई का भी जीन हो सकता है और ब्लैक आई का भी एलिल पाया जा सकता है और ब्राउन आईज का भी एलिल पाया जा सकता है। तो जीन के अंदर एलिल्स पाए जाते हैं। तो जब हम देखेंगे जैसे इधर हमारा आई कलर का, अगर इधर वाली जैसे ये जो क्रोमेटिड है इधर आई कलर का हमारे पे कोई जीन पाया जा रहा है तो इधर भी आई कलर का ही जीन होगा, ठीक है। मतलब gene should be same at homologous chromosome, locus जो होता है उनका वो सेम जगह पे पाया जाता है। बट हम बात कर रहे हैं अगर एलिल की, तो एलिल डिफरेंट पाया जा सकता है। जैसे इधर ब्लू आइज का कलर पाया जा सकता है और इधर ब्लैक आइज का पाया जा सकता है, बट जीन सेम होगा, एलिल डिफरेंट हो सकता है। But these are the property of homologous chromosome, तुम्हें प्रॉपर पता होना चाहिए। नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम में क्या होगा, नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम की अगर हम बात करेंगे, जैसे मैंने नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम ले लिया तो उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर सेम लोकस पे सेम जीन नहीं पाया जाएगा। लोकस मतलब एक पोजीशन को बोल रही हूँ मैं। हम्म, जैसे मैंने एक ये क्रोमोसोम है मेरा और एक ये वाला क्रोमोसोम है, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, ये नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम है और इनका जैसे यहाँ पे अगर मेरा आई कलर पाया जा रहा है तो इधर जरूरी नहीं है आई कलर पाया जाए, इधर कुछ भी पाया जा सकता है, इधर हेयर कलर पाया जा रहा हो, कुछ और पाया जा रहा हो, डिफरेंट चीज़। तो इस वजह से नॉन होमोलॉगस क्रोमोसोम के पास सेम जीन नहीं होते सेम लोकस पर, पर होमोलॉगस क्रोमोसोम के पास same gene at same locus होते हैं। और ये जो थे, जैसे कि मैंने अभी जो बनाया, जैसे इसी का मैं अगर होमोलॉगस क्रोमोसोम बनाती हूँ इसी का एक जैसा, तो ये दोनों जो हो गए, ये दोनों नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स हो गए, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, और ये दोनों जो है आपस में ये हो गए सिस्टर क्रोमेटिड्स। सिस्टर क्रोमेटिड्स के पास एग्जैक्ट सेम कंटेंट पाया जाता है क्योंकि वो उसका डुप्लीकेट होकर ही तो आया है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। इतनी चीज़ तो मैं क्लियर हो गई, तो अब हम क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं क्योंकि आगे भी तो काम करना है, ठीक है।
तो देखिए जैसे कि अगर तुम्हें दो चीज़ पता होना चाहिए, एक होता है माइटोसिस और एक होता है मियोसिस। माइटोसिस मतलब इक्वेशनल डिवीजन। इक्वेशनल डिवीजन से क्या समझते हो? इक्वेशनल डिवीजन मतलब कि सेम अगर हमारी प्लॉइडी एन है तो वो एन ही रहेगी, टू एन है तो टू एन ही रहेगी, बस डिवीजन हो जाएगा। माइटोसिस में क्या हो रहा है, इक्वेशनल डिवीजन में जैसे मेरी ये जो थी ये प्लॉइडी टू एन थी, तो अगर जब इसका माइटोसिस जाएगा, इसके अंदर माइटोसिस होगा तो इसकी जो प्लॉइडी होगी वो टू एन टू एन ही रहेगी, बट दो सेल फॉर्म हो चुके होंगे। अगर मेरी प्लॉइडी एन की थी और उसके अंदर मैंने माइटोसिस डिवीजन की, माइटोसिस कराया, तो एन और एन वाले दो मतलब इंडिविजुअल डॉटर न्यूक्लियाई आ गई, बट उसकी प्लॉइडी जो है वो सेम रहेगी। Ploidy remain same in the case of mitosis, ठीक है, माइटो मीन्स सिमिलर, ठीक है, तो माइ प्लॉइडी रिमेन सेम, इसके अंदर प्लॉइडी जो है वो सेम रहती है। बट अगर तुम मियोसिस का केस देखोगे तो मियोसिस के अंदर क्या हो रहा है, रिडक्शनल डिवीजन बोलते हैं इसको, रिडक्शनल डिवीजन, ठीक है। अच्छा, ये जो था ये माइटोसिस फर्स्ट था, ये माइटोसिस फर्स्ट था। अगर इसके अंदर माइटोसिस सेकंड देखोगे तो इसी के अंदर दोबारा डिवीजन होगा, तो एक दो फिर से टू एन टू एन वाले बनेंगे, और इधर भी डिवीजन चल रहा होगा तो इधर भी टू एन टू एन, तो एक सेल से चार सेल फॉर्म होते हैं, है ना, ध्यान रखना, ठीक है। अभी क्या है, जैसे रिडक्शनल डिवीजन, तो रिडक्शनल डिवीजन के केस में क्या होता है, इसमें दो होते हैं, दो, एक मियोसिस फर्स्ट और एक मियोसिस सेकंड, ठीक है। तो मियोसिस फर्स्ट जो होता है वो होता है रिडक्शनल डिवीजन, और सेकंड वाला जो होता है वो सेम एज माइटोसिस होता है, तो इक्वेशनल की तरह ही काम करता है, सेम एज माइटोसिस, माइटोसिस जैसा होता है। इसके अंदर प्लॉइडी जो है वो डिक्रीज हो जाती है, हाफ हो जाती है, प्लॉइडी हाफ हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए जैसे कि हमारे पास टू एन सेल था, हैप्लॉइड के अंदर नहीं जा सकता कभी भी मियोसिस, सिर्फ और सिर्फ डिप्लॉइड या फिर, अ, हेक्साप्लॉइड, इन सब केसों में हो सकता है। तो देखिए जैसे ये टू एन था, तो इसका जब हमने म-, अ, मियोसिस फर्स्ट कराया, तो मियोसिस फर्स्ट कराने के बाद इसकी प्लॉइडी एन और इसकी प्लॉइडी एन, फिर अगर हम इसका मा-, मियोसिस सेकंड कराएंगे तो वो सेम एज माइटोसिस होता था, तो प्लॉइडी तो एन ही रहेगी बट दो सेल और फॉर्म हो गई होंगी, ठीक है, दो सेल और फॉर्म हो गई होंगी। Just wait for a while. तो ये बात क्लियर है, मियोसिस और माइटोसिस क्या क्या हो रहा है। तो जैसे कि अगर तुम्हें पता है, जैसे सेल साइकिल जो होता है, सेल साइकिल के अंदर दो फेज होते हैं, एक इंटरफेज होता है जो सबसे लार्जेस्ट फेज है इंटरफेज, और एक होता है हमारा एम फेज, ठीक है, जो एक्चुअल डिवीजन फेज है। इंटरफेज जो होता है वो रेस्टिंग फेज होता है, रेस्टिंग फेज, हम्म, तो जब भी हम इंटरफेज की बात कर रहे हैं तो उसमें एक जी वन है, एक जी टू है, एक एस है, है ना। तो सबसे पहले जी वन होता है, फिर उसके बाद एस होता है, फिर उसके बाद जी टू होता है, फिर उसके बाद माइटोसिस या मियोसिस जो भी है तुम्हारा डिवीजन चल रहा होगा। तो अब देखिए यहीं से क्वेश्चंस आते हैं कि क्या क्या कैसे कैसे करना है हमें, ठीक है। तो अब तुम्हें एक बात पता होना चाहिए कि जी वन के अंदर क्या हो रहा है, जी टू के अंदर क्या हो रहा है। तुम थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ। जी वन के अंदर जितने भी सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो सारे, अ, मतलब डुप्लीकेट होना स्टार्ट हो जाते हैं और प्रोटीन वगैरह का फॉर्मेशन हो रहा होता है। जी टू के अंदर ट्यूबलिन प्रोटीन जो कि मतलब सेल स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन की जो काम कर रही हैं और इन सब का, और थोड़े जैसे कि गोल्गी एपरेटस, माइटोकॉन्ड्रिया, ये सब डुप्लीकेट होते हैं इस टाइम पे, है ना, जी टू वाले पे। एस, एस टू जो एस फेज होता है वो डीएनए डुप्लीकेशन होता है इस टाइम पे, DNA get duplicate, DNA duplicate हो रहा है मतलब टू एन का फोर एन हो जाता है। अच्छा देखिए जो प्लॉइडी है वो चेंज हो गई इधर, टू एन की फोर एन हो गई प्लॉइडी, बट जो भी है जैसे कि हम किसकी बात कर रहे हैं, ये जो है प्लॉइडी भी चेंज हो गई और डीएनए कंटेंट जो है वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। पर इसका जैसे क्रोमोसोम नंबर सेम रहेगा, ऐसा नहीं है क्रोमोसोम नंबर बदल जाए, क्रोमोसोम नंबर रिमेन सेम, ठीक है, जितने क्रोमोसोम हैं वो उतने ही रहेंगे। और डी एस फेज के अंदर सेंट्रियोल डुप्लीकेशन भी होता है, सेंट्रियोल डुप्लीकेशन, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने बता दी। अब देखिए जैसे हम ये वाली जो चीज़ देखने जा रहे हैं जी वन एस जी टू में, जैसे कि दे दिया जाता है कि जी वन में इतना पिकोग्राम डीएनए था, है ना, तो जी टू में कितना होगा, एस में कितना होगा। तो, तो मैं देखो बहुत सिंपल तरीका सिखा देती हूँ। जी वन जी टू ये माइटोसिस लिख देते हैं हम। माइटोसिस में मतलब एम वन एम टू नहीं जाता है, सिर्फ माइटोसिस ही होता है जनरली। पर मियोसिस में दो केस होते हैं, एक मियोसिस फर्स्ट और एक मियोसिस सेकेंड, ठीक है। तो ये देख लेना, मियोसिस है ये, मियोसिस मियोसिस। तो देखिए जैसे अगर मेरे पास जी वन में to N D N A, D N A का जो, अ, प्लॉइडी है वो टू एन है, तो टू, जी टू में कितना हो जाएगा, जी टू में भी ये मैंने क्या किया, ये मैंने गड़बड़ बता दिया थोड़ा, जस्ट देखिए ये जो है डी प्लॉइडी तो सेम रहेगा, डीएनए कंटेंट बदल जाएगा। डीएनए कंटेंट मतलब जैसे कि अगर ये 20 पिकोग्राम था तो ये 40 पिकोग्राम हो जाएगा, 40 पिकोग्राम, डीएनए कंटेंट डबल हो जाता है। प्लॉइडी तो सेम ही रहती है, मैंने थोड़ा गड़बड़ बता दिया, सॉरी।
डीएनए रिमेन, वो डीएनए गेट डबल, ठीक है, हाँ सही है। हाँ तो देखो जैसे कि जी वन था, जी वन के बाद ये एस आया, तो ठीक है एस मैंने इसलिए मेंशन नहीं किया है क्योंकि एस के अंदर हो रहा है ये सारा डुप्लीकेशन वगैरह। तो जी वन एस और जी टू, तो यहाँ पे जैसे कि टू एन है, ये वाला जो चीज़ है ये टू एन है, ये टू, तो यहाँ पे भी टू एन ही रहेगा, मतलब प्लॉइडी सेम ही रहेगी, प्लॉइडी में डिफरेंस नहीं आएगा। माइटोसिस में भी टू एन का टू एन होता था, पर मियोसिस में प्लॉइडी हाफ हो जाती थी, तो यहाँ पर एन हो जाएगी और एन की एन ही रहेगी। जब मियोसिस सेकंड हुआ तो सेम एज माइटोसिस होता है, बट प्लॉइडी एन की एन ही रहेगी। अगर मैंने सपोज करो यहाँ पे फोर एन ले लिया है ना, तो हमारा क्या रहेगा, जी वन एस में, एस में भी फोर एन ही रहेगा और जी टू में भी फोर एन ही रहेगा, यहाँ पे भी फोर एन रहेगा, बट मियोसिस फर्स्ट में रिडक्शनल डिवीज़न होता है तो ये टू एन हो जाएगा और ये भी टू एन हो जाएगा हमारा, ठीक है। अभी हम क्या देख रहे हैं, जैसे कि अगर हमने जैसे कि ये जो है, ये मैंने जो क्रोमेटिड बताई थी, ये हमारे क्रोमेटिड का जो साइज़ अगर स्टार्टिंग में दे रखा है, जैसे हमें चालीस पिकोग्राम दे रखा है, ठीक है, एक क्रोमेटिड का बीस पिकोग्राम है, तो अगर मेरा जी वन स्टेज में अगर ये चालीस पिकोग्राम दे रखा है तो जी टू में कितना हो जाएगा, जी टू में कंटेंट एस में डबल होता है, तो एस में क्या हो गया होगा, वो जब डबल होना शुरू हुआ होगा तो एस में एट्टी पिकोग्राम हो गया होगा और एट्टी पिकोग्राम ही जी टू में दिखाया जाएगा। माइटोसिस में क्या होगा, माइटोसिस में दो डॉटर न्यूक्लियाई बनेंगी, जैसे जी वन था ये, है ना, ये हमारा जी वन गया, जी टू गया, जी टू की एट्टी पिकोग्राम है तो उसकी दो डॉटर न्यूक्लियाई बनी, तो एक के पास तो चालीस पिकोग्राम ही जाएगा ना एट लास्ट, चालीस पिकोग्राम चालीस पिकोग्राम, तो यहाँ पर माइटोसिस के अंदर भी चालीस पिकोग्राम डीएनए कंटेंट आएगा। ऐसी मियोसिस फर्स्ट में करोगे तो एक हमारी जो सेल है जी टू पर, उसका जो आधा आधा कंटेंट है वो जा रहा होगा, तो चालीस पिकोग्राम यहाँ पर भी। मियोसिस सेकंड में क्या हो जाएगा, इसका भी हाफ हो जाएगा, ये अब हमारी चालीस पिकोग्राम वाली सेल है उसके भी दो पार्ट्स हो गए, तो एक के पास कितना जा रहा होगा, बीस पिकोग्राम। तो ऐसे ये ट्रेंड चल रहा होता है और यही वाला मेनली हमें पता होना चाहिए कि ये कैसे आया, ठीक है। अब मैं तुम्हें कोई दूसरा एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि जो मेन है यहाँ पे, जैसे कि टेन पिकोग्राम ले लिया मैंने, टेन पिकोग्राम जी वन में हमारा डीएनए था, तो जी टू में कितना हो जाएगा, बीस पिकोग्राम, और माइटोसिस में कितना हो जाएगा, टेन पिकोग्राम दोबारा से, ठीक है। आधा दो सेल बनी तो बीस के आधा दस दस वाली दो बन जाएंगी, और मियोसिस फर्स्ट में भी दस पिकोग्राम हो जाएगा, और इधर कितना रह जाएगा, पाँच पिकोग्राम। अगर मैंने इधर जैसे साठ पिकोग्राम ले लिया, ठीक है, यहाँ पे साठ पिकोग्राम ले लिया, वैसे पीसी ज़्यादा बेटर है जो यूनिट देने के लिए, पिकोग्राम।
यहाँ पर साठ है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर वन ट्वेंटी पिकोग्राम हो जाएगा और यहाँ पर, यहाँ पर सिक्सटी पिकोग्राम हो जाएगा। और ये हाफ हो जाता है फिर से वन ट्वेंटी का आधा सिक्सटी पिकोग्राम और ये सिक्सटी का भी आधा थर्टी पिकोग्राम। तो ये वाला क्लियर होना चाहिए तुम्हें, अगर ये आता है तो देन सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे। अब जितने भी हैं लाइन से बहुत आसानी से हो जाएंगे। हम्म, तो अब हम क्वेश्चंस करना शुरू करते हैं। तो देखिए क्वेश्चंस क्या-क्या दे रखे हैं। क्वेश्चन है what will be the amount of DNA in meiosis second, meiosis second if meiocyte contain thirty picogram DNA in G1 phase। ठीक है, ऑप्शंस भी हैं, ऑप्शन दे रखे हैं तीस picogram, B sixty picogram, C fifteen picogram, D जो है वो वन ट्वेंटी पिकोग्राम। अभी देखिए इसमें हमें करना कैसे है, बहुत सिंपल है, मैंने तुम्हें बोला ना, बस एक बार तुम्हें आ जाना चाहिए। अब देखो इसमें क्या बोला है, what will be the amount of DNA, DNA का अमाउंट क्या रहा होगा in meiosis second. Meiosis second की कंडीशन की पूछे, if the meiocyte cell, meiocyte जो होता है, मियोसाइट सेल जो भी बात कर रहे हैं हम, तो मियोसाइट का भी प्लॉइडी टू एन ही होता है, मियोसाइट सेल्स की भी। Meiocyte cells contain thirty picogram in G one phase. तो देखो हमारे पास जी वन फेज के अंदर तीस पिकोग्राम दे रखा है, तो जी टू के अंदर कितना हो जाता था, डबल, क्योंकि एस आता था बीच में इस वजह से, तो ये हो जाएगा सिक्सटी पिकोग्राम। और फिर मियोसिस फर्स्ट में कितना हो जाता था, हाफ हो जाता था, हाफ होने के बाद ये कितना हो गया तीस पिकोग्राम। और मियोसिस सेकंड में कितना हो जाएगा, इसका भी हाफ, तो पंद्रह पिकोग्राम। तो पंद्रह पिकोग्राम राइट आंसर है हमारा। सिंपल था ना, कुछ भी ज़्यादा नहीं करना पड़ा। देखो प्लॉइडी हमेशा टू एन लगानी पड़ेगी अगर उसने मेंशन किया है तो। अगर मियोसाइट सेल दी है तो उसकी प्लॉइडी टू एन होती है, तो हमें टू एन ही लेके चलना था। अब देखो दूसरा क्वेश्चन बताती हूँ। तो दूसरा क्वेश्चन दे रखा है, if, if the initial amount of DNA is eight C, C picogram की जैसी यूनिट है, then after S phase the amount of DNA would be.
Four C, eight C, sixty four C, D sixteen C. ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन है। तो इसमें पूछा है कि क्या रहा होगा if the initial amount of DNA is eight C, eight C दे रखा है तुम्हें इनिशियल अमाउंट, मतलब जी वन के टाइम पे एट सी रहा था। तो उसने पूछा after S phase, S phase के बाद कितना हो गया होगा। तो एस फेज के अंदर क्या होता है, डुप्लीकेशन होती है, डुप्लीकेशन के बाद क्या होता है, डीएनए कंटेंट डबल हो जाता है। तो आफ्टर उसके बाद कितना हो गया होगा, एट सी का कितना हो गया होगा, एट का डबल हो गया होगा, सिक्सटीन सी हो गया होगा। तो इसका आंसर है सिक्सटीन सी। क्लियर है ना? आई होप तुम्हें क्लियर होगा भी। देखिए थर्ड क्वेश्चन कर लेते हैं। इसमें पूछा है what will be the amount of DNA in meiosis second product if meiocyte contain 30 picogram DNA in G1 phase. Is that same as previous one? मेरे को सेम लग रहा है, चलो कोई बात नहीं। हाँ, तो इसमें पूछा है कि मियोसिस सेकंड में बताना है जी वन के अंदर हमारे पास कितना दे रखा है, तीस पिकोग्राम दे रखा है। तो जी टू के अंदर डबल हो गया होगा तो साठ पिकोग्राम, और मियोसिस फर्स्ट में क्या होता था, हाफ हो जाता था, तो तीस पिकोग्राम साठ का, और मियोसिस सेकंड के अंदर क्या हो जाएगा, सेकंड, थर्ड नहीं सेकंड, तो मियोसिस सेकंड के अंदर क्या हो जाएगा, फिफ्टीन पिकोग्राम। इसका आंसर फिफ्टीन पिकोग्राम ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अब पूछा है, देखो, if the initial amount of DNA is denoted by 2C, then amount of DNA present after S phase will be। ठीक है, तो एस फेज के बाद कितना रहा होगा, अगर इनिशियल अमाउंट टू सी है तो टू एस फेज के एस के अंदर क्या होता था, डुप्लीकेशन होता था, रेप्लिकेशन ही तो हो रहा है, तो उसका अमाउंट फोर सी हो जाएगा। बस बहुत सिंपल है ये वाला क्वेश्चन। तो अब थोड़ा और टफ क्वेश्चन कर लेते हैं। अच्छा, इससे ज़्यादा तो जैसे कि हम्म, तो एक क्वेश्चन करते हैं हम, बहुत अच्छा क्वेश्चन है वो। What will be the content of DNA in a somatic cell? Somatic cells जो हमारी बॉडी में सेल्स पाई जा रही हैं वो वाली somatic cells at G two if its meiotic product having 20 picogram of DNA। ठीक है, अभी इसमें क्या पूछा है, what will be the content of DNA in a somatic cell at G two. G two पर पूछा है हमसे, ये G one, G two, meiosis first, meiosis second. ठीक है, if meiotic product is 20 picogram, इसने हमें ये वाला दे दिया है कि ये 20 पिकोग्राम रहा है तो हमें ये वाला बता दीजिए। तो देखो ये इसका डबल होता था तो यहाँ पर आ जाएगा 40 पिकोग्राम, और ये इसका डबल होता था तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, 40 के बाद क्या आता है 80 पिकोग्राम। और यहाँ पर क्या होता था, सेम एज मियोसिस फर्स्ट होता था यहाँ पर, मतलब 40 पिकोग्राम, क्योंकि ये डुप्लीकेशन होता था ना G one S G two के बाद, तो इस वजह से। तो हमारा आंसर क्या आ गया, 80 पिकोग्राम। थोड़ा उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया है रिवर्स में, पर डरने की बात नहीं है। मैंने बताया ना कि जीवन में, जीवन के बाद एस आता है, एस के अंदर डुप्लीकेशन चल रहा है तो अमाउंट ऑफ डीएनए डबल हो जाएगा, बट प्लॉइडी सेम रहेगी, क्रोमोसोम नंबर सेम रहेंगे, सब कुछ सेम रहेगा बाकी का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। देखिए मेरे पास कुछ वेराइटीज ऑफ क्वेश्चंस हैं, इसमें बोला है if egg of an organism has 10 picogram of DNA in its nucleus, then how much DNA would a diploid cell of same organism have in G2 phase of meiosis? Answer है 10 पिकोग्राम, 5 पिकोग्राम। एक बार ट्राई करिए जब तक तुम्हें आ गया हो तो शायद।
थोड़ा डिफरेंट है बट हो जाएगा बहुत आसानी से। देखिए इसमें पूछा है if an egg of an organism, egg दिया है हमें उसका टेन पिकोग्राम। अब एग की जो प्लॉइडी होती है ना वो एन होती है, तुम्हें पता होना चाहिए एग की, पॉलन ग्रेन की, इन सब की प्लॉइडी एन होती है, क्योंकि एग और पॉलन ग्रेन से मे-, मेल गैमेट बनता है, वो दोनों जाके फ्यूज होते हैं, फिर जायगोट, फिर डिप्लॉइड हमारी कंडीशंस बनती हैं। तो इस वजह से एग की प्लॉइडी क्या है एन, और एन का क्या दे रखा है टेन पिकोग्राम दे रखा है, ठीक है। तो उसके न्यूक्लियस में कितना है टेन पिकोग्राम। अब how much DNA of a diploid cell, उसने पूछा है कि डिप्लॉइड सेल के जी टू फेज में क्या रहा होगा, ठीक है। तो जी टू फेज में क्या रहा होगा, तो अब देखिए ये टू एन देखेंगे हम इसकी कंडीशन, तो टू एन में ट्वेंटी पिकोग्राम रहा होगा। और इसके जो जी वन फेज है हमारा, अब हमें पता चल गया कि जी वन में हमें टू एन लगाना है क्योंकि डिप्लॉइड सेल रही है, तो यहाँ पर ट्वेंटी पिकोग्राम आ गया। अब उसके बाद जी टू में कितना हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा, तो फोर्टी पिकोग्राम जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। कुछ लोग कंफ्यूजन में चले जाते हैं, जैसे कि एन जो है वो टेन पिकोग्राम है तो उसका डायरेक्ट ट्वेंटी आंसर लगाए जाते हैं, पर ये जो एन दे रखा है हमें, ये एग का दे रखा है, ये हमें डिप्लॉइड सेल का नहीं दे रखा है, ये बात ध्यान रखो, इस वजह से हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब देखिए ये जो है हमारा सेकेंड वैरायटी क्वेश्चन है, तो इसमें क्या है, सेकेंड वैरायटी में हमें क्या करना है, देखिए तुमसे पूछ लेगा कि नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीज़न, ये सब पूछ लेगा कि नंबर ऑफ माइटोटिक डिवीज़न कितने हुए या फिर कितनी जनरेशन्स में फॉर्म हो गया। तो वो सब चीज़ें देखने के लिए हमें क्या करना है, बस कुछ फॉर्मूले अप्लाई करने हैं, फिर हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखो माइटोसिस के लिए देख लो पहले, हाँ तो माइटोसिस के अंदर देखना है हमें, तो माइटोसिस के अंदर अगर नंबर ऑफ जनरेशन्स देखनी है, नंबर ऑफ जनरेशन्स, तो नंबर ऑफ जनरेशन के लिए तो टू की पावर एन पुट किया जाता है, जो भी वैल्यू आती है उतने नंबर ऑफ सेल्स मतलब बन गए होंगे। अगर हमें नंबर ऑफ डिवीजन्स देखने हैं कि कितने डिवीज़न लगान, कितनी बार माइटोसिस करना पड़ेगा, तो वो होता है एन माइनस वन माइटोसिस के केस में। बट अगर मियोसिस के केस में देख रहे हो तो मियोसिस में क्या होता है कि अगर हम मेल की कंडीशंस में देख रहे हैं तो मेल में क्या होता है, पॉलन ग्रेन होता है, तो पॉलन ग्रेन एक के बाद दो कन्वर्ट हो जाता है, दो के बाद चार बन जाते हैं, ये चारों के चारों फंक्शनल होते हैं, इस वजह से एन बाई फोर लगाना है हमें मेल के केस में। बट अगर फीमेल के केस में देखना है तो फीमेल के केस में क्या होता है कि एक होता है मतलब जो भी है पॉलन मदर सेल, यहाँ पर पॉलन मदर सेल है और यहाँ पर माइक्रोस्पोर मियोस्पोर मदर सेल होगा, ठीक है, मेगा स्पोर मदर सेल। तो यहाँ पे जैसे कि मेगा स्पोर मदर सेल का जो भी सेल है उसका दो वो हुआ जिसमें से एक डिजनरेट हो जाता है, फिर दोबारा एक और मतलब दो बन जाते हैं। और इसके अभी जैसे इनिशियल स्टेज में डिजनरेट नहीं हुआ, हाँ इनिशियल स्टेज में डिजनरेट नहीं हुआ तो बाद में जाके तीन जो है वो डिजनरेट हो जाते हैं और सिर्फ एक ही बचता है हमारे पास। तो यहाँ पर मतलब एन से एन ही बनता है कि एन मदर थी और उससे एन डॉटर बने, तो यहाँ पर एन हो जाता है। बट अगर हमसे कोई पूछता है कि टोटल मियोसिस कितने हुए मेल और फीमेल के एक साथ पूछता है, तो N plus N by four ये करना होता है। अब देखिए, अब हम इस पे भी क्वेश्चंस देख लेते हैं, बहुत आसानी से हो जाएंगे हमारे क्वेश्चंस। हाँ, तो जैसे कि पहला क्वेश्चन है, if there are four pollen mother cell, pollen pollen mother cell microspore mother cell को ही बोल रहे हैं, इसी से हमारा पॉलन बनने वाला है। और इसकी जो प्लॉइडी होती है वो टू एन होती है, ट्वेल्थ में चैप्टर दे रखा है उसमें पढ़ने को मिलेगा। What will be the number of pollen grain. अब उसने हमसे सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया कि हमें कितने पॉलन ग्रेन मिलेंगे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है। देखिए उसने बोला चार चार पॉलन मदर सेल हैं, उससे हमें कितने पॉलन ग्रेन मिलेंगे। तो एक से पहले देख लो, एक से कितने मिलते थे, एक से पहले दो कन्वर्ट होता था, फिर चार बन जाते थे ये, ठीक है। पॉलन मदर सेल टू एन होती है, तो हमें एन बनाने, पॉलन बन, पॉलन बनाने, तो पॉलन की जो प्लॉइडी होती है वो एन होती है। तो मियोसिस फर्स्ट करेंगे पहले हम, फिर मियोसिस सेकंड करेंगे, तो एक से चार बन रहे हैं, तो चार से कितने बनेंगे, तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन बन जाएंगे। खत्म क्वेश्चन, सिक्सटीन आंसर आ रहा है इसका। दूसरा क्वेश्चन है जैसे कि if an angiosperm how many microspore mother cells are required to produce hundred pollen grain. Hundred pollen grain बनाने के लिए हमें कितने माइक्रोस्पोर मदर सेल्स रिक्वायर्ड होंगे, अब उसने ये पूछा है हमसे। तो इसमें क्या करना था, मैंने बताया था ना एन बाई फोर लगाना है मेल की कंडीशन में, कितने मतलब डिवीज़न हमने किए तो उसके लिए। तो एन कितना है हमारे पास हंड्रेड, हमारे हंड्रेड पॉलन बने हैं, टोटल डिवाइडेड बाय चार, तो पच्चीस हमें मियोटिक डिवी माइक्रोस्पोर मदर सेल्स जो हैं वो रिक्वायर्ड होंगे। बहुत सिंपल था ये वाला भी क्वेश्चन। अब देखिए जो मैंने दूसरा जो माइटोसिस वाला फॉर्मूला बताया था उसको भी मैं अप्लाई करके बता देती हूँ। एक क्वेश्चन है, how many generation are required by a cell of meristem to produce 128 cells. ठीक है, इसके ऑप्शन है 127, 64, 32 और 7। ठीक है, अब इसने क्या पूछा, हाउ मैनी जनरेशन, इसने जनरेशन पूछा है तो, और वो भी मेरिस्टेम सेल्स। मेरिस्टेम सेल्स हमेशा माइटोटिक डिवीजन ही करती हैं, मियोसिस नहीं करती, ये बात तुम्हें पता होना चाहिए, क्योंकि मतलब अगर तुम्हें किसी की ग्रोथ बढ़ानी है तो ग्रोथ बढ़ाने के लिए तुम्हारी बॉडी में क्या हो रहा है, माइटोसिस हो रहा है, मियोसिस नहीं हो रहा है। बात थोड़ा ध्यान रखना, मतलब जनरल नॉलेज वाली बात हो गई है तो बेसिक कॉमन सेंस वाली। ठीक है, तो यहाँ पे हमें माइटोटिक डिवीजन, माइटोटिक जनरेशन पूछी है। माइटोटिक जनरेशन के लिए मैंने क्या फॉर्मूला दिया था, 2 की पावर एन। तो अब देखिए कितना एन की वैल्यू आएगी, 2 की power n that is equals to 28। तो, उम, काउंट कर लो फिर, तो 2 की पावर 7 करोगे तो ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एट आ जाएगा, तो आंसर हमारा डी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, जैसे कि इसमें पूछा है what will be total number of mitotic division. अब की बार माइटोटिक डिवीजन पूछ रहा है, पिछली बार जनरेशन पूछ रहा था कि कितनी जनरेशन लगेंगी। ठीक है, in the formation of 64 daughter cell, 64 daughter cells produce करने में कितने माइटोटिक डिवीजन लगेंगे, तो मैंने बताया था ना एन माइनस वन फॉर्मूला होता है, तो 64 minus one that is 63, 63 mitotic division लगेंगे टोटल माइट मतलब 64 डॉटर सेल्स प्रोड्यूस करने में। अब सारे वैरायटीज़ के ज़्यादातर तो मैं क्वेश्चंस आ गए हैं, एक और करा देती हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। To produce 102 pollen grains how many, एक बार ट्राई करो खुद से, मतलब काफ़ी मज़ा आएगा। Mitotic division are required, mitotic नहीं, यहाँ पे मियोटिक डिवीजन कर लेते हैं, थोड़ा चेंज कर लेते हैं, मियोटिक Divisions are required. 25, B 25.5, C जो है वो है 26 और डी जो है वो 27। ठीक है, तो अब देखो इस, इसको तुम सॉल्व करोगे। मैंने तुम्हें बताया था मेल के केस में क्या होता है कि एक पॉलन मदर सेल से चार पॉलन बनते हैं हमारे, तो दो, 102 पॉलन के लिए एन बाई फोर लगा दोगे, एक से चार बन रहे हैं तो एक सौ च-, एक सौ दो डिवाइडेड बाई चार। तो जब इसको करोगे तो आंसर आएगा 25.5। तो तुम्हें क्या ये टिक कर देना चाहिए? नहीं, बिल्कुल गलत हो जाएगा, ये हमें टिक नहीं करना है क्योंकि तुम ऐसे फ्रैक्शनल डिवीज़न थोड़ी कर सकते हो। तो ये किसके इक्वल आया, 26 डिवीज़न करने पड़ेंगे तब 102 बन पाएंगे। तो इस वजह से आंसर लगाना होता है हमें सी। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आपको अच्छा लगा होगा। देखिए कुछ और क्वेश्चंस कर लेते हैं, जैसे कि इसमें पूछा है what will be the content of DNA in a somatic cell at G two if its meiotic product having 20 picogram of DNA। अब उसने देखो क्या पूछ लिया, वही पहले जैसा क्वेश्चन है। उसने पूछा है सोमैटिक सेल है जी टू के टाइम पर हमें वो बताना है, और हाँ अगर हमारा मियोटिक प्रोडक्ट जो है उसके पास 20 पिकोग्राम का डीएनए रहा है, तो तुम ऐसे लिख लिया करो G one, G two, meiosis first, meiosis second. तो उसने बोला है मियोसिस के मियोटिक प्रोडक्ट के टाइम पे 20 पिकोग्राम रहा है, तो यहाँ पर आ जाएगा 40 पिकोग्राम, यहाँ पर आ जाएगा 80 पिकोग्राम और यहाँ पर आ जाएगा हमारा 40 पिकोग्राम। आंसर है हमारा 80 पिकोग्राम। जी टू के टाइम पे पूछा है ना, इस वजह से। कुछ और अच्छे क्वेश्चंस करा देती हूँ। क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं बट टाइम लेंदी हो जाता है, फिर तुम वीडियो देखना अच्छा नहीं समझते हो, तुम्हें बोरिंग लगने लगता है। What will be the amount of DNA in a pollen grain if its mother cell has 32 picogram DNA in G2 phase? एक बार ट्राई करो फिर मैं बता रही हूँ। देखिए what will be the amount of DNA in a pollen grain if its mother cell has 32 picogram है। देखो जी वन, यहाँ पर जी टू, यहाँ पर मियोसिस फर्स्ट, यहाँ पे मियोसिस सेकंड। अब इसने क्या पूछा है, अब देखो एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देखो।
पूरा ध्यान से ही पढ़ना, ऐसे नहीं है कि आधा अधूरा पढ़ लिया सब खत्म हो जाएगा, नहीं तो तुम्हारा। हाँ, ये 32 पिकोग्राम मदर सेल का एट इट जी टू। अब इसने पूछा what is the amount of DNA in a pollen grain. Pollen grain की प्लॉइडी एन होती है और जो दे रखा है उसकी प्लॉइडी टू एन है। तो पहले तो देखो इसने हमें ये दे रखा है 32 पिकोग्राम, 32 पिकोग्राम दे रखा है ये टू एन वाले का, उसका जो मदर सेल का रहा है। जी वन पे कितना रहा होगा, आधा रहा होगा, 16 पिकोग्राम रहा होगा। ये भी टू एन वाले का है, बट हमें निकालना किसका है, एन का, पॉलन ग्रेन का निकालना है। तो ये उसका भी आधा हो जाएगा, तो ये आएगा 8 पिकोग्राम। तो आंसर आएगा 8 पिकोग्राम। कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी, बहुत सिंपल है। उसने पूछा है मदर सेल का जो है वो दे रखा है 32 पिकोग्राम, तो 32 पिकोग्राम हमें टू एन का दे रखा है। मदर सेल की प्लॉइडी टू एन होती है और पॉलन ग्रेन की प्लॉइडी एन होती है। अगर तुम्हें चैप्टर नहीं समझ में आ रहा है तो एक बार चैप्टर सेकंड ट्वेल्थ क्लास का ट्राई कर लेना, तुम्हें इसका बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। जैसे कि इसने पूछा है, हम्म, a gymnosperm leaf carries 16 chromosome, the number of chromosome in its endosperm. अब तुम्हें ये बात पता होना चाहिए कि जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है उसकी प्लॉइडी एन होती है, हैप्लॉइड होता है। तो ये हमें दे रखा है जिम्नोस्पर्म लीफ, लीफ की जो प्लॉइडी है, लीफ की जब भी प्लॉइडी बात करोगे तो वो टू एन है, बॉडी है ना वो उसकी, तो टू एन की प्लॉइडी 16 दे रखी है। तो जब हमें एन की निकालनी होगी, एन हमारा जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म है उसकी प्लॉइडी एन होती है। जैसे कि एंजियोस्पर्म की बात करोगे तो उसके अंदर थ्री एन होती है, तो यहाँ पर आ जाएगा 8, तो आंसर आएगा 8। और भी क्वेश्चंस कर लेते हैं थोड़े बहुत। जैसे कि एक क्वेश्चन है ये वाला, इफ द, सुन लो एक बार, इफ 46 क्रोमोसोम दे रखे हैं, 46 क्रोमोसोम जी वन फेज पर हैं, तो उसने पूछा है कि number of chromosome after S phase, S phase के बाद कितने क्रोमोसोम रहे होंगे। सेम रहते हैं, 46 के 46 ही रहेंगे, बस डीएनए कंटेंट डबल हो रहा है। मैंने बताया था ना डीएनए कंटेंट डबल होता है, वो डुप्लीकेट होता है, क्रोमोसोम नंबर सेम ही रहेंगे, बस अमाउंट चेंज हो जाएगा। अगर टू सी है तो वो फोर सी हो जाएगा, फोर सी है तो वो एट सी हो जाएगा, एट सी है तो सिक्सटीन सी हो जाएगा। डीएनए अमाउंट जो है वो डबल होता चल रहा है, बट प्लॉइडी सेम है, क्रोमोसोम नंबर सेम है, बाकी सब सेम है।
देखिए कुछ और क्वेश्चंस देख लीजिए। हम्म, हाँ मेरे पास क्वेश्चन शायद सिमिलर हैं इस वजह से एक और क्वेश्चन रह गया है, मैं बता देती हूँ डायरेक्ट बोलकर। What will be the amount of DNA in meiotic second product if the DNA content 20 picogram दे रखा है जी टू पर, जी टू पर। तो अब हमसे पूछा है कि इसका मियोसिस सेकंड के टाइम पे कितना रहा होगा। तो देखो मियोसिस फर्स्ट आई होगी, मियोसिस फर्स्ट पे आधा हो जाता है दैट इज 10 पिकोग्राम, और मियोसिस सेकंड पे और भी आधा हो जाएगा तो वो कितना हो जाएगा 5 पिकोग्राम। तो 5 पिकोग्राम आंसर होगा। आई होप तुम्हें समझ में आया होगा। थैंक यू सो मच। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। काफ़ी बड़ा हो गया है वीडियो, मुझे पता है।